दोस्तों नमस्कार, iTi technical course YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों राजस्थान टेक्निकल हेल्पर में जो पिछले बार जीके का क्वेश्चन आए थे उसी को अपन चलते हैं, देखते हैं कि पिछले बार जो जीके का क्वेश्चन आया था कहाँ कहाँ से जीके का क्वेश्चन उठाया गया था और कितने क्वेश्चन आए थे, सारी चीज़ अभी जान लेते हैं। चलिए आते हैं, 20 से 25 क्वेश्चन मिल जाएगा आपको, लास्ट तक जरूर देखना, तभी आपको पता चलेगा क्या क्या क्वेश्चन पे पूछा था जीके में। चलिए आते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पे। 18 मई 2018 को सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के सचिव के रूप में किसको नियुक्त किया गया था? अमित खरे को। अमित खरे को 18 मई 2018 को सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश ने पहली बार 4 जून 2018 के बाद से महिलाओं को ड्राइविंग लाइसेंस जारी करना शुरू कर दिया? इसका राइट आंसर होगा सऊदी अरब। दोस्तों जो सऊदी अरब था 4 जून 2018 के बाद से महिलाओं को ड्राइविंग लाइसेंस जारी करना शुरू कर दिया। अगला क्वेश्चन देख लो, राजस्थान सरकार ने छात्रों को मुफ्त डिजिटल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए किस तकनीकी दिग्गज के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? माइक्रोसॉफ्ट। नेक्स्ट है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो की स्थापना कब हुई थी? इसका राइट आंसर होगा सी, उन्नीस सौ उनहत्तर पे इसरो की स्थापना हुई थी। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि रक्तचाप को नियंत्रित करती है? अधिवृक्क ग्रंथि। जो अधिवृक्क ग्रंथि है रक्तचाप को नियंत्रित यानी कंट्रोल करती है। अगला क्वेश्चन है, किस आईटी फर्म ने बेल्जियम स्थित बिजनेस एडवाइजरी और data analytic services company Hedera Consulting को अधिग्रहित किया था? इसका राइट आंसर होगा कॉग्निजेंट। अगला है, कंट्रोल प्लस शिफ्ट किस प्रकार की कीज है? इसका संशोधक का। अगला है, उस डिवाइस उपकरण का नाम क्या है जो डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में परिवर्तित करता है? इसका राइट आंसर होगा डी नंबर, डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में जो परिवर्तित करता है उसको मॉडेम कहते हैं। एक टेराबाइट दस सौ चौबीस गीगाबाइट के बराबर होती है। दोस्तों ये तो कंप्यूटर के सवाल ज़्यादा इसमें पिछले बार शायद पूछा था। अगला है, सेकंड जनरेशन कंप्यूटर किसके साथ आया था? ट्रांजिस्टर के साथ। सेकंड जनरेशन के जो जनरेटर के कंप्यूटर बने थे वो ट्रांजिस्टर से बने थे। B H I M F की लेन देन की दैनिक सीमा क्या है? चालीस हजार रुपये। ई ई सी एस का विस्तार क्या है? सबको मालूम होना चाहिए, E C S electronic clearing service.
अगला क्वेश्चन है, इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का मुख्य कार्यालय कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में। भारत में पहला डिजिटल राज्य कौन सा है? केरल। बहुत अच्छे क्वेश्चन आए थे। टेका महिंद्रा के इको कौन है? इसका राइट आंसर होगा D, C P Gurnani. P H S का विस्तार क्या होगा? Public health service. अगला क्वेश्चन है, भारतीय गन्ना शोध संस्थान कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर होगा डी, यानी लखनऊ में। गन्ना शोध संस्थान। नील क्रांति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? मछली उत्पादन। दोस्तों जो नीली क्रांति है मछली उत्पादन से संबंधित है। मिट्टी के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है? राइट आंसर सी नंबर होगा पीडोलॉजी। अगला क्वेश्चन है, कौन सा क्षेत्र भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ है? कृषि क्षेत्र। दोस्तों जो कृषि क्षेत्र भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ है। राजस्थान के जिलों की कुल कितनी संख्या है? इसका राइट आंसर होगा तैंतीस, यानी राजस्थान में जो जिले हैं तैंतीस जिले हैं। निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान के प्रमुख मुख्यमंत्री हैं? टी हीरालाल शास्त्री। राजस्थान का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? जयपुर। दोस्तों जयपुर जो है राजस्थान का सबसे बड़ा शहर माना गया है। अगला है, राजस्थान पर राष्ट्रीय उद्यानों की कुल संख्या कितनी है? इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन ही सही नहीं दे रहा है। राजस्थान का राजकीय पुष्प रोहिदा, यानी जो राजस्थान का राज्य का पुष्प है वो है रोहिदा। दोस्तों 25 क्वेश्चन में से आपको कंप्यूटर के भी क्वेश्चन देखने को मिले होंगे और ऑल इंडिया जीके और राजस्थान जीके, यानी तीन टाइप के आपको इसमें क्वेश्चन देखने को मिले होंगे। इसी तरह के प्रीवियस ईयर पेपर देखने के लिए वीडियो में डिस्क्रिप्शन पे लिंक दी गई है, आप लोग ज़रूर देख लेना।